नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत करते हैं। दोस्तों दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं पति को वश में कैसे करें, कैसे करें पति का वशीकरण, हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों हमारी वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। दोस्तों दोस्तों जैसा आप जानते हो, पति पति और पत्नी का रिश्ता विश्वास का रिश्ता होता है। रिश्ता बहुत ही खट्टा मीठा होता है, कभी कभी इसमें तकरारें भी होती हैं तो कभी कभी इसमें प्यार भी होता है। दोस्तों एक दूसरे पर विश्वास होना ताकि ज़िंदगी में आने वाली सब मुसीबतों का सामना कर सके, उसे अपनी खुशी को बढ़ाने की कोशिश करना चाहिए पत्नियों को। कई पत्नियां ये सोचती हैं कि बस उसका पति उसकी बात सुने और उसके ही इशारों पे चले। दोस्तों हम आपको बताने जा रहे हैं पति को वश में कैसे करें। देखिए, कुछ सी महिलाएं ऐसी होती हैं जो अपने पतियों को लेकर अक्सर चिंता में रहती हैं, मायूस रहती हैं, लेकिन उसकी वजह वह स्वयं ही होती है। ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार कुछ ऐसी गलतियां पत्नियां द्वारा भी की जाती है जिनका परिणाम उन्हें अपने पति की दूरियों से चुकाना पड़ता है। लेकिन इसके लिए घबराइए मत, आपको हम बताने जा रहे हैं पति को वश में करने के टोटके। अक्सर महिलाएं अपने पति को वश में करने के लिए बहुत से टोटके आजमाती हैं। असल ज़िंदगी में वह टोटके नहीं होते हैं, उन्हें टोटकों की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि उन्हें प्यार की प्यार की ज़रूरत होती है, बल्कि आपका प्यार ही इसमें कामयाब आता है। बताने जा रहे हैं जिसको करते ही आपका पति आपके वश में हो जाएगा। शनिवार की अर्धरात्रि के में रात को लौंग लेकर उस पर इक्कीस बार अपने पति का नाम लेकर फूंक मारे और अगले रविवार को इसको आग में जला दे। यह प्रयोग लगातार सात बार करने से पति के अलावा अन्य किसी का भी वशीकरण किया जा सकता है। दोस्तों प्रयोग पूरा होने के दो दिन दो या तीन दिन हफ्ते बाद आपको इसका असर दिखाई देना शुरू हो जाएगा। दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें और दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों धन्यवाद।